आनंद गिरी, जो कि अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष mahendra giri के, narendra giri के नज़दीकी शिष्य थे, सबसे खास थे, वो शुरू से ही गलत कामों में लिप्त थे। उनके बारे में ये बताया जा रहा है कि प्रयागराज में संगम के पास बड़े हनुमान मंदिर के व्यवस्थापक व योग गुरु आनंद गिरी को ऑस्ट्रेलिया में गिरफ्तार किया गया था कुछ समय पहले। उन पर 29 व 34 साल की दो महिलाओं ने अमर्यादित आचरण का आरोप लगाया था। अब उन्हें 26 जून, यानी कि यह पहले की घटना है कि 26 जून तक उन्हें अंदर जेल में रखा गया था। ये ऑस्ट्रेलिया की बात है, पुरानी बात है। आनंद गिरी करीब आज से छः महीना पहले सिडनी गए थे ऑस्ट्रेलिया। वहाँ एक आध्यात्मिक शिविर में प्रशिक्षण के लिए उनको बुलाया गया था और ऑस्ट्रेलियन मीडिया से आई खबरों के मुताबिक आनंद गिरी को सिडनी स्थित ओक्सले पार्क के वेस्टर्न सबअर्ब से गिरफ्तार किया गया। उनकी गिरफ्तारी से प्रयागराज में उस वक्त काफ़ी हड़कंप मचा था, सारे संत समाज गुस्से में था। उस वक्त की बात है जब इनकी गिरफ्तारी ऑस्ट्रेलिया में हुई थी। और स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती ने आनंद गिरी की गिरफ्तारी पर सवाल भी उठाया था। आनंद गिरी जो कि उभरते हुए सितारे थे उस वक्त के, और आनंद गिरी के जीवन की अगर हम बात करें तो आनंद गिरी के कई ऐसे वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हो रहे हैं जिसमें कि दिखाया गया है कि वो महंगे कपड़े, महंगे जूते और बिजनेस क्लास में उनका सफ़र ये दिखाता है कि वो एक साधु के वेश में वो एक अलग जीवन जी रहे थे। और यही लालच जो कि कहा जाता है कि एक साधु महात्मा लालच सत्य से और इन सब चीज़ों से बिल्कुल लालच लोभ से अलग होते हैं और उन्हें सिर्फ सत्य पे और आध्यात्मिक कार्यों पे ही ध्यान रहता है। परंतु ये जो हैं, इन्होंने ऑस्ट्रेलिया में जिस प्रकार की घटनाएं की और उसके बाद इनकी गिरफ्तारी हुई, और आनंद गिरी के बारे में ये कहा जाता है कि इनके लाइफ स्टाइल बिल्कुल अलग था। ये जब विदेश दौरे पे जाते थे तो इनका जो भगवा जो चोला था वो उतार करके वो अलग ड्रेस में होते थे, नाइकी के जूते, बिजनेस क्लास का सफ़र, बढ़िया होटल में रहना और वहाँ के लाइफ स्टाइल में अपने आप को मिलना जुलना, ये सारी चीज़ें इनकी थी। और इसी दरमियान इनकी गिरफ्तारी भी पहले हो चुकी है और उस टाइम इन्होंने छेड़खानी किया था 29 और 34 साल के दो महिलाओं के साथ। उस आरोप में सिडनी में ये गिरफ्तार हुए थे, जबकि उस समय काफ़ी ज़्यादा संत महात्माओं ने भारत में इसका विरोध किया था। लेकिन अब जो पता चल रहा है उसके मुताबिक आनंद गिरी पैसे के लालची और इन्होंने अपने गुरु narendra giri की हत्या कर दी और हत्या के आरोप में गिरफ्तार भी हो चुके हैं। यानी कि इनका जो शुरू से एक चाल चलन था वो कहीं ना कहीं लालची प्रवृत्ति था और उनका एक ध्यान था कि इस आश्रम के सारे संपत्ति को हड़प लिया जाए और उसमें सबसे बड़े बाधा बन रहे थे इनके गुरु, और इन्होंने उन गुरु को ही रास्ते से हटा दिया क्योंकि इनकी लाइफ स्टाइल बिल्कुल ही पाश्चात्य संस्कृति से मिलती जुलती थी और इनका ये प्रयास होता था कि पाश्चात्य संस्कृति के जो लाइफ स्टाइल है उसी में रहें और इसके लिए बहुत पैसे की ज़रूरत थी और इस लालच के कारण ही इन्होंने सब कुछ ख़त्म किया। और अब जो कि खुद को एक सन्यासी कहते हैं, जेल के अंदर बंद हैं और अपने गुरु की हत्या के केस में ये जेल में बंद हो चुके हैं। बहुत ही शर्मनाक है। खैर जो भी हो, इस मामले में जो भी अपडेट आएगा मैं आपको बताऊंगा। जय हिंद, जय भारत।